हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel study with Vishal Singh में। दोस्तों, जैसे कि मैं आप सभी को पिछले वीडियो में पहले और दूसरे चैप्टर के नागरिक शास्त्र भाग के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न आपको बता चुके हैं और इतिहास और भूगोल के कंप्लीट हो चुके हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न। अगर आप अभी तक नहीं देखें तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको प्ले लिस्ट दिखेगा, वहां से लिंक पर क्लिक करके आप सारी वीडियो आप देख सकते हैं सामाजिक विज्ञान की, और भी अन्य सब्जेक्ट के मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न आप देख सकते हैं। तो अभी तक नहीं देखे तो जाकर देख लीजिए। और इस वीडियो में आप सभी को तीसरे और चौथे चैप्टर के नागरिक शास्त्र भाग के मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न आपको बताने वाले हैं। तीसरा चैप्टर ये है लोकतंत्र और विविधता जो चैप्टर है उससे, और चौथा चैप्टर जाति धर्म तथा और लैंगिक मसले जो चैप्टर है उससे आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न बताने वाले हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे तीसरा चैप्टर, उसके बाद चौथा चैप्टर। तीसरे चैप्टर के हम देखते हैं सबसे बहुविकल्पी प्रश्न जो हर साल आपके एग्जाम में पूछे गए हैं, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है और केवल पहला और दूसरा है। पहले में ये देखेंगे लोकतंत्र सभी सामाजिक विभिन्नताओं, अंतरों एवं असमानताओं के बीच क्या करने की कोशिश करता है। जो लोकतंत्र है उस सभी सामाजिक विभिन्नताओं और अंतरों और समानताओं के बीच समाधान करने की कोशिश करता है। इसी तरह दूसरा प्रश्न है, कौन सा समाज एक ऐसा समाज होता है जिसमें सामुदायिक, सांस्कृतिक या जातीय विभिन्नताएं अधिक नहीं होती हैं। तो समरूप जो समाज होता है उसमें सामुदायिक साम, सामुदायिक, सांस्कृतिक तथा जाति विभिन्नताएं अधिक नहीं होती हैं, जो समरूप समाज होता है। तो ये अगर बहुविकल्पी प्रश्न। इसी तरह हम देखते हैं अति लघुत्तरीय प्रश्न को। तो अति लघुत्तरीय प्रश्न में जो केवल क्वेश्चन दिया गया है इसके आंसर आपको अपने क्वेश्चन बैंक या अवतार गाइड में आपको मिल जाएंगे, तो वहां से आप ढूंढकर इसे याद कर लीजिएगा। बाकी सब प्रश्नों के और भी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न आपको अगले वीडियो में मिल जाएगा। तो मैक्सिको ओलंपिक कब आयोजित किया गया था ये आपको बताना रहेगा। दूसरा, उत्तरी आयरलैंड की जातीय संरचना कैसी होती है ये आपको बताना रहेगा। तो ये हो गए दो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न। इसी तरह हम देखते हैं लघुत्तरीय प्रश्न के मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न। पहले प्रश्न में वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ के मैक्सिको ओलंपिक खेल में क्या हुआ स्पष्ट कीजिए, आपको बताना रहेगा। उन्नीस सौ अड़सठ मैक्सिको ओलंपिक खेल में क्या हुआ था ये आपको इसमें स्पष्ट करना है। दूसरा है सामाजिक विभाजनों के राजनीतिक परिणाम तय करने वाले तीन कारकों की चर्चा कीजिए। ये हो गए दो प्रश्न लघुत्तरीय प्रश्न के। अब देखते हैं दीर्घ उत्तरीय प्रश्न के मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो विस्तृत उत्तरीय प्रश्न में भी केवल आपको दो ही प्रश्न देखने को मिलेंगे। सबसे पहला प्रश्न है सामाजिक विभिन्नताओं के कारणों का उल्लेख कीजिए, और दूसरा विभिन्नताओं में सामंजस्य और टकराव का वर्णन कीजिए, ये आपको बताना रहेगा। अब देखते हैं चौथा चैप्टर। चौथा चैप्टर जाति, धर्म और लैंगिक मसले। तो इसमें हम सबसे पहले कहेंगे जो जाति होता है उसे आप देखेंगे पहले, उसके बाद जो धर्म होता है उसके बारे में पढ़ेंगे और लैंगिक मसले होते हैं। इन तीनों के हेडिंग बनाकर आप इसे पढ़ लीजिएगा, ये क्या होते हैं, तो आपको अच्छी तरीके से चैप्टर के बारे में मालूम हो जाएगा। इसी तरह हम बात करते हैं अब बहुविकल्पी प्रश्न के। तो बहुविकल्पी प्रश्न में केवल तीन प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है इस चैप्टर के। तो सबसे पहला ये है, भारत में महिलाओं के लिए आरक्षण की व्यवस्था है। तो आरक्षण की व्यवस्था होती है पंचायती राज राज्य की संस्था द्वारा ही होती है महिलाओं की आरक्षण के लिए। इसी तरह दूसरा हम देखेंगे, धर्म के आधार पर राजनीतिक गठबंधन किस की किसका रूप होता है? तो यह सांप्रदायिक रूप होता है। जो धर्म के आधार पर राजनीतिक गठबंधन होता है यह सांप्रदायिक गठबंधन के रूप में होता है। इसी तरह तीसरा प्रश्न यह है, जब हम लैंगिक विभाजन की बात करते हैं तो हमारा अभिप्राय होता है, हमारा अभिप्राय क्या होता है? समाज द्वारा स्त्री और पुरुष को दी गई असमान भूमिकाएं होता है। अब बात करते हैं अति लघुत्तरीय प्रश्न के। तो अति लघुत्तरीय प्रश्न में भी तीन प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सबसे पहला प्रश्न, समाज में लैंगिक असमानता का आधार क्या है, ये आपको बताना प्रश्न।
दूसरा रहेगा।
दूसरे प्रश्न में भारत की विधायिकाओं में महिलाओं के प्रतिनिधित्व की स्थिति क्या है, ये आपको बताना रहेगा। इसी तरह तीसरा प्रश्न है, बताइए कि भारत में किस तरह अभी भी जातिगत असमानताएं जारी हैं। ये हो गए तीन आपके सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न अति लघुत्तरीय से। अब देखते हैं लघुत्तरीय प्रश्न के मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न को। तो लघुत्तरीय प्रश्न के सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न आपको दो प्रश्न देखने को मिलेंगे, पहला और दूसरा। पहले प्रश्न को सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न कर लीजिएगा। इसमें यह है कि लिंग विभाजन किसे कहते हैं, उदाहरण सहित प्रस्तुत कीजिए, आपको बताना रहेगा। दूसरा, विभिन्न तरह की सांप्रदायिक राजनीतिक का विवरण दीजिए, ये आपको बताना रहेगा। अब बात करते हैं दीर्घ उत्तरीय प्रश्न की। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में केवल एक ही प्रश्न है जो कि सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। पहला ये है, धर्म, सांप्रदायिकता एवं राजनीतिक का विश्लेषण करते हुए इसे परिभाषित कीजिए। धर्म को परिभाषित करना है, सांप्रदायिकता को परिभाषित करना और राजनीति को परिभाषित करके इसका विश्लेषण करते हुए आपको परिभाषित करना होगा। तो ये हो गए इस वीडियो में तीसरे प्लस चौथे चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न। इसी तरह अगले वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए हमारे चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कीजिए और अभी तक अपने दोस्तों के साथ इस चैनल को शेयर नहीं किया तो इस वीडियो को भी शेयर कर दीजिए। तो फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही था। मिलते हैं अगले वीडियो में और भी अन्य जानकारियों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।